Hello friends, welcome to study with king production YouTube channel. दोस्तों, आज की ये वीडियो जो है आपके आने वाली किसी भी एग्जाम के लिए, खास करके Railway GROUP D और, और अन्य किसी भी वनडे एग्जाम जिसमें भी साइंस पूछे जाते हैं उसको कवर करेगा। तो चलिए गाइस शुरू कर लेते हैं speedy science revise yourself के वॉल्यूम 2 के पार्ट 19 को। इससे पहले हम लोगों ने जो है पार्ट 18 तक की वीडियो आप लोग को प्रोवाइड कर दिया था। अगर आप लोगों ने पार्ट 18 तक के वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो उसे जरूर देख ले ताकि आपका एग्जाम में साइंस से तो एक भी प्रश्न ना छूटे। तो चलिए गाइस शुरू कर लेते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले टाइम टाइम आपके मोबाइल तक ऑटोमेटिक आपको मिलता रहे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको किसी बुक का पीडीएफ लेना है तो नीचे इंस्टामोजो का जो लिंक दिया हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर के आप जो है किसी भी बुक का पीडीएफ जो है सबसे लोएस्ट प्राइस में जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए गाइस शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके।
तो चलिए शुरू करते हैं। और यह जो है पहला प्रश्न है, देखिए गंधक के साथ रबर को गर्म करने की क्रिया जो है क्या कहलाता है? तो गंधक के साथ जो है रबर को गर्म करने की क्रिया को जो है वल्कनीकरण क्रिया कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध जो है, माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध किससे है? तो माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध जो है श्वसन से है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है नींबू का कैंकर रोग होता है किससे? तो नींबू का कैंकर रोग जो है यह होता है जीवाणु से, यानी कि बैक्टीरिया से। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है बहुचर्चित रोग जो है ब्लास्टर, जो इसको बोलते हैं झोंका, किससे संबंधित है? तो बहुचर्चित रोग है यह ब्लास्टर, जिसको बोलते हैं झोंका, यह जो है संबंधित है धान से, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है विश्व वन्य दिवस जो है प्रत्येक मार्च को किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व वन्य दिवस जो है प्रत्येक मार्च को जो है यह 21 मार्च को मनाते हैं प्रत्येक साल। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है एक छत्ता में रानी मधुमक्खी की संख्या कितनी होती है? तो एक जो मधुमक्खी का छत्ता होता है उसमें रानी मधुमक्खी की संख्या कितनी होती है? तो एक होती है, यानी कि एक मधुमक्खी का जो छत्ता होगा उसमें रानी मधुमक्खी जो है एक ही रहेगी, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? तो गुलाबी क्रांति का संबंध जो है झींगा उत्पादन से है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है ब्रह्मांड में न्यूनतम संभव ताप जो है कितना है? तो ब्रह्मांड में सबसे न्यूनतम संभव ताप जो है यह माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है रेफ्रिजरेटर का आविष्कार जो है किसने किया था? तो रेफ्रिजरेटर का आविष्कार जो है जैकब पर्किन्स या ओलिवर एवांस ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है एम्पेयर मात्रक है किस चीज का? तो एम्पेयर मात्रक है विद्युत धारा का, ठीक है।
विद्युत धारा का मात्रक है एम्पेयर, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है ईमेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो ईमेल का जन्मदाता जो है रे टॉमलिंसन को माना जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है नासा द्वारा विकसित सर्वाधिक तेज सुपर कंप्यूटर जो है कौन है? तो नासा के द्वारा विकसित सर्वाधिक तेज सुपर कंप्यूटर जो है यह कोलंबिया है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है तत्व जो अमलगमन में होता है, जो तत्व अमलगमन में काम आता है वो कौन सा तत्व है? तो पारा है, ठीक है, एच जी जिसको बोलते हैं, पारा जो है यह, यह जो है अमलगमन में काम आता है यह तत्व, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है नौसादर का सूत्र जो है क्या होता है? तो नौसादर का सूत्र होता है एन एच फोर सी एल, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है मिश्र धातुएं हैं क्या? तो मिश्र धातु जो है यह होता है ठोस में ठोस का विलयन जो होता है यह मिश्र धातु होता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है श्वसन दर सबसे कम होती है कब? तो श्वसन दर जो है सबसे कम होती है निद्रा में खराटे भरते समय, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है वायरस की संरचना जो है कैसी होती है? तो वायरस की संरचना जो है अकोशीय होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है आलू का हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो आलू में जो हरा रंग होता है यह होता है सोलेनिन की उपस्थिति के कारण, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है दूध में कौन सा प्रोटीन पाए जाते हैं? तो दूध में जो है कैसीन प्रोटीन पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है किस देश की गाय जो है टी कप काव के नाम से जानी जाती है? तो टी कप काव के नाम से जो है यह भारत की गाय जानी जाती है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान जो है कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान जो है यह बरेली में स्थित है, उत्तर प्रदेश के बरेली में, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है एक मेगावाट घंटा किसके बराबर होता है? तो एक मेगावाट घंटा होता है three point six into ten the power nine joule के बराबर, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है सबसे अधिक तेज कक्षीय गति वाला ग्रह जो है कौन है? तो सबसे अधिक तेज कक्षीय गति वाला ग्रह जो है यह है बुध ग्रह, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है भारत की स्वदेश निर्मित पनडुब्बी का नाम जो है क्या है? तो भारत की स्वदेश निर्मित पनडुब्बी का नाम जो है संकुल है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है कैमरे का कौन सा भाग आंख की रेटिना की तरह कार्य करता है? तो कैमरे का जो फिल्म भाग होता है, कैमरे का जो फिल्म भाग होता है वह आंख की रेटिना की तरह काम करता है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण जो है पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का कितना गुना होता है? तो चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण जो है पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का जो है यह एक बाय छह गुना होता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है कॉपर का प्रमुख अयस्क जो है कौन है? तो कॉपर का प्रमुख अयस्क जो है कॉपर पायराइट है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है शुष्क अग्निशामकों में भरा रहता है क्या? तो शुष्क अग्निशामकों में जो है रेत तथा बेकिंग सोडा जो है भरा रहता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है फास्फोरस का सबसे अधिक अभिक्रियाशील रूप जो है क्या है? तो फास्फोरस का सबसे अधिक अभिक्रियाशील जो रूप है यह है पीला फास्फोरस, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा।
नेक्स्ट है, कोयले का शुद्धतम रूप निम्नांकित में से क्या है? तो कोयले का सबसे शुद्ध रूप होता है एंथ्रासाइट कोक, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। एंथ्रासाइट कोयला जो होता है सबसे शुद्ध होता है। नेक्स्ट है, पुताई के काम आने वाला चूने का सूत्र जो है क्या है? तो पुताई के समय जो है चूने का जो उपयोग किया जाता है वह है कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, सी ए ओ, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। चूने का सूत्र क्या होता है? कैल्शियम ऑक्साइड होता है। नेक्स्ट है, आवर्त सारणी में तत्वों को रखा गया है कैसे? तो आवर्त सारणी में तत्वों को रखा गया है बढ़ती हुई परमाणु संख्या में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, पुष्पों का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो पुष्पों का अध्ययन जो है एंथ्रोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया है? तो इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार जो है नोल और रुस्का ने किया है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, आलू के खाने योग्य भाग जो है क्या है? तो आलू का हम लोग जो है तना खाते हैं, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मच्छर दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो मच्छर दिवस जो है यह मनाया जाता है 20 अगस्त को, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, किस तापक्रम पर एंजाइम जो है सर्वाधिक जो है सक्रिय हो जाते हैं? तो 38 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो है एंजाइम सर्वाधिक सक्रिय हो जाते हैं, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत जो है कब हुई थी? तो भारत में जो है हरित क्रांति की शुरुआत जो है उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ के बीच में हुई थी, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, गन्ना की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो गन्ना जो है इसकी उत्पत्ति हुई है भारत से, ठीक है, अपने भारत से हुई है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, रेडियो एक्टिविटी की खोज जो है किसने की है? तो रेडियो एक्टिविटी की खोज जो है हेनरी बेकलोर ने किया है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात जो है किसने किया था? तो एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात जो है यह जोसेफ लिस्टर ने किया था, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष जो है यह कौन थे? तो 1948 में गठित हुआ था परमाणु ऊर्जा आयोग, इसके अध्यक्ष जो है यह होमी जहांगीर भाभा थे, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, E equal to M C square का प्रतिपादन जो है किसने किया था? तो E equal to M C square जो समीकरण है इसका सूत्रपात किया था अल्बर्ट आइंस्टाइन ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, सापेक्षता का सिद्धांत जो है किसने दिया था? तो सापेक्षता का सिद्धांत जो है इसी को बोलते हैं E equal to M C square, ठीक है, E equal to M C square जो है यही सापेक्षता का सिद्धांत है, इसको दिया था आइंस्टीन ने, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्था इसरो जो है कहाँ पर स्थित है? तो इसरो जो है यह बेंगलोर में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, चंद्रशेखर वेंकट रमन को नोबेल पुरस्कार जो है कब मिला था? तो चंद्रशेखर वेंकट रमन को जो है नोबेल पुरस्कार मिला था उन्नीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है परमाणु के नाभिक की खोज जो है किसने की थी? तो परमाणु के नाभिक की खोज जो है यह रदरफोर्ड ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सूर्य के द्रव्यमान के एक बाय चार गुना द्रव्यमान को क्या कहा जाता है? तो सूर्य के द्रव्यमान के एक बाय चार गुने द्रव्यमान को जो है चंद्रशेखर सीमा कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कैस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज जो है किसने की थी? तो कैस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज जो है जगदीश चंद्र बोस ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है the history of Hindu science जो है किसकी अनुपम कृति है? तो the history of Hindu science जो है यह कृति है मेघनाथ साहा की, ठीक है, मेघनाथ साहा ने इसे लिखा है the history of Hindu science पुस्तक को। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है चेचक के टीके की खोज जो है किसने की थी? तो चेचक के टीके की खोज जो है एडवर्ड जेनर ने किया था। एडवर्ड जेनर जो वैज्ञानिक थे इन्होंने ही चेचक के टीके की खोज किया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है किसने बताया कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है, यह जो है किसने बताया था? तो पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है, यह जो है आर्यभट्ट ने बताया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है न्यूट्रॉन की खोज जो है किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज जो है जेम्स चैडविक ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हट जाएगा। नेक्स्ट है परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किसने किया था? तो परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन जो है जॉन डाल्टन ने किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज जो है किसकी रचना है? तो द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज जो पुस्तक है यह जो है चार्ल्स डार्विन की जो है यह रचना है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है यह 28 फरवरी को मनाया जाता है प्रत्येक साल। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है हाइड्रोजन को तत्व के रूप में खोजा किसने? ठीक है, तो हाइड्रोजन को जो है तत्व के रूप में जो है यह हेनरी कैवेंडिश ने खोजा था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है रक्त परिवहन की खोज जो है किसने किया था? तो रक्त परिवहन की खोज जो है विलियम हार्वे ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है एक्सरे की खोज जो है किसने की थी? तो एक्सरे का खोज जो है यह डब्ल्यू सी रोजेंटन ने किया था। किसने किया था एक्सरे की खोज? डब्ल्यू सी रोजेंटन ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है गति के जड़त्व नियम को किसने प्रतिपादित किया था? तो गति के जड़त्व के नियम को जो है गैलीलियो ने जो है प्रतिपादित किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है गति का नियम जो है किसने दिया था? तो गति का नियम जो है न्यूटन ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारत का बर्ड्समैन जो है किसे कहा जाता है? तो भारत का बैट्समैन जो है यह डॉक्टर सलीम अली को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है अनुवांशिकी कोड की खोज जो है किसने की थी? तो अनुवांशिकी कोड की खोज जो है डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने किया था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है टेलीस्कोप का निर्माण जो है किसने किया था? तो टेलीस्कोप का निर्माण जो है गैलीलियो ने किया था। वैज्ञानिक जो थे गैलीलियो, इन्होंने ही टेलीस्कोप का आविष्कार किया था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है लाइसोसोम की खोज जो है किसने की थी? तो लाइसोसोम की खोज जो है यह सी डी डूबे ने किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है प्राकृतिक चयन का सिद्धांत जो है किसने दिया था? तो प्राकृतिक चयन का सिद्धांत जो है डार्विन ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा, चार्ल्स डार्विन ने दिया था। नेक्स्ट है लाइकेन की खोज जो है किस वैज्ञानिक ने की थी? तो लाइकेन की खोज जो है यह तुलांस ने, जो वैज्ञानिक थे तुलास ने, इन्होंने ही किया था लाइकेन की खोज। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सर्वप्रथम जीवाणु का पता जो है किसने लगाया था? तो जीवाणु का पता सबसे पहले लगाया था लुवेन हॉक ने, ठीक है। बैक्टीरिया किसने खोजा था सबसे पहले? लुवेन हॉक ने खोजा था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है पेनिसिलिन की खोज जो है किसने की थी? तो पेनिसिलिन की खोज जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग यानी कि ए फ्लेमिंग ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम जो है किसने किया था? कोशिका शब्द का प्रयोग जो है रॉबर्ट हुक ने किया था, रॉबर्ट हुक वैज्ञानिक ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है इंसुलिन की खोज जो है किसने की थी? तो इंसुलिन की खोज जो है यह बैंटिंग एवं बेस्ट वैज्ञानिक ने दोनों ने मिलकर के किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है गामा किरण की खोज जो है किसने की थी? तो गामा किरण की खोज जो है पॉल विलार्ड जो वैज्ञानिक थे इन्होंने ही किया था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है रेबीज के टीके की खोज जो है किसने की थी? तो रेबीज के टीके की खोज जो है लुइस पास्चर जो वैज्ञानिक थे इन्होंने ही किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है प्राकृतिक वरण यानी कि नेचुरल सिलेक्शन का नियम जो है किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो प्राकृतिक वरण या नेचुरल सिलेक्शन का नियम जो है चार्ल्स डार्विन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है ऑक्सीजन की खोज जो है किसने किया था? तो ऑक्सीजन जो है इसकी खोज किया था सीले और प्रिस्टले वैज्ञानिकों ने, ठीक ना। सीले और प्रिस्टले जो वैज्ञानिक थे इन्होंने मिलकर के ऑक्सीजन की खोज की थी। नेक्स्ट है गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक जो है कौन है? तो गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक जो है न्यूटन है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पर स्थित है? तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो है यह तिरुवनंतपुरम में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कवकों का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो कवकों का अध्ययन जो है माइकोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सिक्कों का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो सिक्कों का अध्ययन जो है न्यूमेस्टिक कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सेलुलर और मॉलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र जो है कहाँ पर स्थित है? तो सेलुलर और मॉलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र जो है यह हैदराबाद में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है centre for DNA and fingerprint diagnosis जो है कहाँ पर अवस्थित है? तो centre for DNA fingerprint and diagnosis जो है यह अवस्थित है हैदराबाद में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है आधुनिक वर्गीकरण का पिता जो है किसे कहा जाता है? तो आधुनिक वर्गीकरण का पिता जो है लीनियस वैज्ञानिक को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कोशिका का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो कोशिका का अध्ययन जो है साइटोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किसने किया था? तो कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन जो है स्लाइडेन एवं स्वान वैज्ञानिकों ने किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा।
नेक्स्ट है शैवाल का अध्ययन जो है, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो शैवालों का अध्ययन जो है फाइकोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है नेशनल केमिकल लेबोरेटरीज जो है कहाँ पर स्थित है? तो नेशनल केमिकल लेबोरेटरीज जो है यह पुणे में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मलेरिया रिसर्च सेंटर जो है कहाँ पर है? तो मलेरिया रिसर्च सेंटर जो है यह दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है अंगूरों का उत्पादन जो है क्या कहलाता है? तो अंगूरों का उत्पादन जो है यह कहलाता है विटीकल्चर। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? तो नेत्र रोग के जो डॉक्टर होते हैं उसे कहते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है यह कहाँ पर स्थित है? तो वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है यह इज्जत नगर में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो ऑर्निथोलॉजी विज्ञान में जो है यह पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान जो है कहाँ पर स्थित है? तो प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान जो है यह गांधीनगर में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान जो है कहाँ पर है? तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान जो है यह करनाल में है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है वायरस का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो वायरस का अध्ययन जो है वायरोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है बी ए आर सी कहाँ पर अवस्थित है? तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है बी ए आर सी या ट्राम्बे, मुंबई के ट्राम्बे में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर जो है कहाँ पर है? तो नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर जो है यह गुड़गांव में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन जो है यह पैथोलॉजी कहलाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कीटों के संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा को कहते हैं एंटोमोलॉजी, ठीक है। एंटोमोलॉजी कहते हैं कीटों के अध्ययन को। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम जो है किसने किया था? तो जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग जो है लेमार्क एवं ट्रिविनस वैज्ञानिक ने किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है चिकित्सा शास्त्र का जनक जो है किसे कहा जाता है? तो चिकित्सा शास्त्र का जनक जो है यह हिप्पोक्रेटस को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है ट्यूबरक्लोसिस रिसर्च सेंटर यानी कि टीबी रिसर्च सेंटर जो है यह कहाँ अवस्थित है? तो ट्यूबरक्लोसिस जो है इसको बोलते हैं टीबी रोग के लिए होता है। यह रिसर्च सेंटर कहाँ पर अवस्थित है? तो यह है चेन्नई में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी यानी कि सी ए टी कहाँ स्थित है? तो सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी जो है यह अवस्थित है इंदौर में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मधुमक्खी पालन संबंधित है किस चीज से? तो मधुमक्खी पालन को कहते हैं एपीकल्चर। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भूकंपों का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो भूकंपों का अध्ययन जो है यह सिस्मोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक जो है किसे कहा जाता है?
तो आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक जो है यह यह कहा जाता है लीनियस को, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है जंतु विज्ञान का जनक जो है किसे कहा जाता है? तो जंतु विज्ञान का जनक जो है यह अरस्तु को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है ट्रेडमिल टेस्ट जो है कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? तो ट्रेडमिल टेस्ट जो है यह हृदय चिकित्सा से है संबंधित, इसका संबंध किससे है? हृदय चिकित्सा से है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है होमोसेपियंस जो है किसका वैज्ञानिक नाम है? तो होमोसेपियंस जो है यह मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सपनों का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो सपनों का अध्ययन जो है यह ऑर्नियोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान जो है यह लखनऊ में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है फलों का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो फलों का अध्ययन जो है पोमोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मानव विकास का अध्ययन जो है क्या कहलाता है? तो मानव विकास का अध्ययन जो है एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? तो ऑस्टियोलॉजी में जो है हम लोग अस्थियों का अध्ययन कहते हैं, अस्थियों का अध्ययन को कहते हैं क्या? ऑस्टियोलॉजी, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान जो है यह लखनऊ में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान जो है कहाँ अवस्थित है? तो केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान जो है यह कटक, उड़ीसा के कटक में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कीटों का अध्ययन जो है एंटोमोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? तो सर्वप्रथम जीवाणु का पता जो है लुवेन हॉक वैज्ञानिक ने लगाया था, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय जो है कहाँ पर है? तो भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय जो है यह कोलकाता में स्थित है, वेस्ट बंगाल की कोलकाता में, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। तो दोस्तों देखिए ये जो अभी जितने भी हम लोगों ने पढ़ा ये सारे बेसिक क्वेश्चन है और यहीं से क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। ज़्यादा हार्ड नहीं रहता है क्वेश्चन, यही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे हूबहू, ठीक है। तो इसे जरूर देख करके जाइएगा एग्जाम में। तो थैंक यू गाइज, आज के लिए इतना ही।